भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री एवं पूर्व आईएएस ओम प्रकाश चौधरी ने रायगढ़ में दिन दहाड़े हुई बैंक डकैती की घटना को लेकर प्रदेश सरकार पर सीधा निशाना साधा है। ओम प्रकाश चौधरी ने कहा कि हमारे छत्तीसगढ़ में सभी विभागों में कांग्रेस की सरकार ट्रांसफर उद्योग चला रही है। पैसे देकर पोस्टिंग किया जा रहा है, पुलिस विभाग में भी यही चल रहा है। इसी कारण पूरे प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति चरमरा चुकी है और समाप्त भी हो चुकी है। आज चला चली की बेला में कांग्रेस के लोग लूटने खसोटने में लगे हुए हैं। इसी का परिणाम है कि रायगढ़ में सात करोड़ की डकैती हुई है। आज कांग्रेस सरकार ने हमारे छत्तीसगढ़ को अपराध का गढ़ बनाकर रख दिया है, जिसे छत्तीसगढ़ की जनता कभी माफ नहीं करेगी।
हमारे छत्तीसगढ़ में सभी विभागों में कांग्रेस की सरकार ट्रांसफर उद्योग चला रही है, पैसे देकर पोस्टिंग किए जा रहे हैं। पुलिस विभाग में भी यही चल रहा है। इसी कारण पूरे प्रदेश की लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति, कानून व्यवस्था की स्थिति पूरी तरह से समाप्त हो चुकी है, चरमरा चुकी है। आज चला चली की बेला में कांग्रेस के लोग पूरी तरह से लूटने खसोटने में लगे हुए हैं। और आज देखिए कि रायगढ़ में करीब सात करोड़ रुपए की डकैती हो गई। इस तरह की घटनाएं प्रदेश में हो रही हैं और हमारे छत्तीसगढ़ को ये अपराध गढ़ बनाकर रख दिए हैं। छत्तीसगढ़ की जनता जनार्दन, छत्तीसगढ़ के भाई बहन माफ नहीं करेंगे।